क्या आप भी आलू की वही रोज़ वाली सब्ज़ी खा खा के बोर हो चुके हैं? तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ आलू की एक ऐसी मस्त रेसिपी जिसका स्वाद लाजवाब है, बनाने में बहुत आसान है और बहुत टेस्टी होती है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं पैन में डालूँगी तेल। तेल के गर्म होते ही यहाँ पर जाएगा हींग और आधा चम्मच डालेंगे सौंफ। सौंफ से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको थोड़ा सा चटकने देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, मीडियम साइज़ का एक प्याज लिया है और तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसे हमें फ्राई कर लेना है, यानी कि हमें प्याज का कलर चेंज होने तक इसे भूनना है। इधर जब प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसको भी हमें एक से दो मिनट के लिए थोड़ा सा भूनना है। इधर जब प्याज लहसुन हमारा थोड़ा पक जाएगा तो हम इस पर डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल के इसे मिक्स करेंगे। हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर पहले इसलिए डाला है ताकि जो सब्जी का कलर है ना बहुत अच्छा आए। इधर जब मिर्च हमारी थोड़ी पक जाएगी तो हम इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ के टमाटर की प्यूरी, आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे, बाकी का नमक हम बाद में ऐड करेंगे। और यहाँ पर हमें टमाटर प्यूरी को पका लेना है। दो मिनट के लिए हमें टमाटर को पकाना है यहाँ पर। अब हम इसमें डालेंगे बेसिक मसाले, वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया और वन फोर चम्मच देगी मिर्च और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे वन फोर चम्मच और सारे मसालों को हमें चलाते हुए लगातार पकाना है। इधर मसालों को हमें बहुत अच्छी तरीके से पकाना है, तभी सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इधर आप देख सकते हैं मसाला पक चुका है, तेल सेपरेट हो चुका है इसमें से। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच दही। ये नॉर्मल दही मैंने लिया है, ठंडा दही यहाँ पर ना डालें वरना मसाले के संग दही फट जाएगा। और दही को मसालों के संग बहुत अच्छी तरीके से पका लेना है। इधर दही के संग मसाला भी बहुत अच्छी तरीके से हमारा पक चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। आपको जितनी ज़रूरत है आप उसके हिसाब से यहाँ पर पानी ऐड करें। मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी ऐड कर लिया है और यहाँ पर ढक के इसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए पका लेना है। अब हम aloo bhuna masala बनाने के लिए सारी सब्जियों को फ्राई कर लेंगे। पैन में मैंने डाला दो चम्मच के आसपास तेल और दो हरी मिर्च बीच में से कटी हुई और इसके साथ ही मैंने लिया है स्लाइस में कटा हुआ एक बड़े साइज का प्याज। इसे थोड़ा सा हमें पका लेना है, यानी कि प्याज का कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस इसका जो कच्चापन है ना प्याज का वो चला जाना चाहिए। इसके साथ ही मैं यहाँ पर ऐड करूँगी एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च, जिसे मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा हुआ है स्लाइस में, और इसको भी हमें फ्राई कर लेना है। और जब शिमला मिर्च थोड़ी सी फ्राई हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे चार मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए आलू, जिसे मैंने चार टुकड़ों में काटा हुआ है। आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे और कसूरी मेथी को क्रश करके डालेंगे ऊपर से, और यहाँ पर हमें आलू को फ्राई करना है। साथ ही मैंने डाल लिया है गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच। ऐसे टॉस करते हुए सारी सब्जियों को हमें मसाले के संग मिक्स करना है। यहाँ पर हमें आलू और सब्जियों को बहुत अच्छी तरीके से भूनना है। इधर हमारा आलू भी बहुत अच्छी तरीके से भून चुका है। बस दो से तीन मिनट के लिए हमें आलू और बाकी सब्जियों को भूनना है। अब हम इसमें और अच्छा टेस्ट लाने के लिए यहाँ पर डालेंगे चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालें वरना ना डालें। इसे मिक्स कर लेंगे। ये हमारी सारी सब्जियाँ फ्राई हो चुकी हैं। इधर ग्रेवी भी हमारी बहुत अच्छी तरीके से पक चुकी है और सारी सब्जियाँ इसमें ऐड कर लेंगे और इसे यहाँ पर हमें मिक्स करना है मसालों के साथ। इधर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसे पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद मैं ढक्कन उठाऊंगी। आप इधर देख सकते हैं ग्रेवी भी हमारी बिल्कुल बहुत अच्छी हो चुकी है और सब्जियां भी हमारी बहुत अच्छी तरीके से पक चुकी हैं। ये हमारा aloo bhuna masala बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी रेसिपी बनके हमारी तैयार हुई है। एक बार आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। ऊपर से धनिया के पत्ते डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। इधर हमारी aloo bhuna masala की रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत टेस्टी सब्जी बनके तैयार होती है। आप एक बार बना के इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।